स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel the master पर। हम लोग इस चैनल पर 1500 महत्वपूर्ण भूगोल के प्रश्नों की सीरीज लगा रहे थे, जिसका आज चौथा पार्ट है। तो चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट किए हम लोग स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, आज हम लोगों को जो पढ़ना है टॉपिक वो है विश्व। सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि आज हम लोगों को कौन सा टॉपिक पढ़ना है। तो आज हमें world_geography पढ़ना है। तो विश्व में जो भी मेन इंपॉर्टेंट प्रश्न है उसको हम लोग आज लगाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। एफिल टावर कहाँ पर है? तो ये तो सबको पता है, एफिल टावर फ्रांस में है। और फ्रांस में कहाँ है? फ्रांस की राजधानी पेरिस में। तो फ्रांस की राजधानी पेरिस है, पेरिस में हमारा एफिल टावर स्थित है। अगला प्रश्न है, जूट तथा दूध, जूट उत्पादन और दूध उत्पादन में नंबर वन कौन है? अग्रणी देश है भारत। तो जूट और दूध दोनों में अग्रणी कौन सा देश है? भारत है। अगला प्रश्न है, अभ्रक उत्पादन तथा सोना उत्पादन, अभ्रक और सोना दोनों के उत्पादन में अग्रणी यानी नंबर वन पे कौन है? चाइना है। तो अभ्रक और सोना दोनों में नंबर वन पर चाइना है। एशिया का सबसे बड़ा रबड़ उत्पादक तथा निर्यातक, ये दोनों अलग-अलग प्रश्न हैं। रबड़ का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? थाईलैंड में होता है। और रबड़ का निर्यात सबसे ज़्यादा कौन सा देश करता है? तो इंडोनेशिया करता है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। सबसे ज़्यादा रबड़ कहाँ पर पैदा होती है? थाईलैंड में। सबसे ज़्यादा रबड़ निर्यात कौन करता है? इंडोनेशिया करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आर्कटिक तथा प्रशांत महासागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो आर्कटिक महासागर और प्रशांत महासागर, ये दो महासागरों को बेरिंग जल डमरू मध्य जोड़ता है। तो जल डमरू मध्य वो होता है जो, जो दो महासागरों को आपस में जोड़ता है। तो कौन सा जल डमरू मध्य जोड़ता है? बेरिंग जल डमरू मध्य जोड़ता है। किसे? प्रशांत महासागर और आर्कटिक महासागर को। अगला प्रश्न है, फ्रांस को यूनाइटेड किंगडम से कौन अलग करता है? यानी फ्रांस और यूके के बीच में क्या है? तो फ्रांस और यूके के बीच में इंग्लिश चैनल है। जो पानी है, जो जल है, जो उसी को हम लोग इंग्लिश चैनल के नाम से जानते हैं। ये किसके बीच है इंग्लिश चैनल? फ्रांस और यूनाइटेड किंगडम के बीच में है। उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास के मैदान को क्या कहते हैं? तो उत्तरी अमेरिका यानी कि अमेरिका के जो शीतोष्ण यानी ठंडे घास के मैदान हैं वो प्रेरी कहलाते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, उत्तरी अमेरिका का लेब्राडोर क्या चीज़ है? तो लेब्राडोर एक ठंडी जल जलधारा है, ठंडी जलधारा है। इसका क्या नाम है? लेब्राडोर। और ये कहाँ पर है? उत्तरी अमेरिका में है। उत्तरी अमेरिका जो आपका महाद्वीप है उसमें एक ठंडी जलधारा है जिसका नाम है लेब्राडोर। ठीक है, उत्तरी अमेरिका का गल्फ स्ट्रीम क्या है? तो गल्फ स्ट्रीम एक गर्म जलधारा है। गल्फ स्ट्रीम गर्म, गर्म जलधारा कहाँ पर है? उत्तरी अमेरिका में है। अगला प्रश्न है, दक्षिणी अमेरिका का उष्ण मरुस्थल, उष्ण यानी गर्म मरुस्थल कौन सा है? पेंटागोनिया है। ये दक्षिणी अमेरिका का उष्ण मरुस्थल है, पेंटागोनिया के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, विश्व का सर्वाधिक गर्म स्थान कौन सा है? तो विश्व का सर्वाधिक गर्म स्थान अफ्रीका में है। अफ्रीका के किस देश में है? लीबिया देश में है। और कौन सी जगह का क्या नाम है? अल अजीजिया।
अल अजीजिया जगह का नाम है, ये किस देश में है? लीबिया में है। किस महाद्वीप में? अफ्रीका में है। और ये क्या है? विश्व का सर्वाधिक गर्म स्थान है। विश्व का सबसे ठंडा स्थान कहाँ है? तो विश्व का सबसे ठंडा स्थान एशिया महाद्वीप में है। एशिया महाद्वीप के किस देश में है? तो रूस में है। और रूस के किस जगह पे है? बरखोयास्क साइबेरिया। तो बरखोयास्क साइबेरिया ये जगह है जो कि रूस में है। रूस और ये किस महाद्वीप में? एशिया में है। यह जगह विश्व का सबसे ठंडी जगह है। अगला प्रश्न है, एशिया का सबसे गर्म स्थान कहाँ है? तो एशिया में सबसे गर्म स्थान पाकिस्तान में है। ठीक है, अपने पड़ोसी जो है पाकिस्तान है, वहाँ पर सबसे गर्म स्थान है। और उस जगह का क्या नाम है? उस जगह का नाम जैकोका, जैकोबाबाद है। जैकोबाबाद उस जगह का नाम है। अफ्रीका के उष्ण, ये उष्ण लिखा है, उष्ण घास के मैदान को क्या कहते हैं? तो अफ्रीका में जो गर्म घास के मैदान हैं उन्हें हम लोग सवाना के नाम से जानते हैं। शीतोष्ण घास के मैदानों को क्या कहते हैं? तो ये प्रश्न थोड़ा सा गलत लिखा गया है। शीतोष्ण घास के मैदान बेल्ड कहलाते हैं और ये कहाँ पर है? साउथ अफ्रीका में है। ठीक है, तो साउथ अफ्रीका के जो शीतोष्ण घास के मैदान हैं उन्हें बेल्ड हम लोग कहते हैं। संसार की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति कौन सी है? तो संसार की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति ऑस्ट्रेलिया में है। नाम क्या है? Great barrier reef. आपसे ये भी पूछा जाता है कि ये किससे बना होता है? तो ये कैल्शियम कार्बोनेट से बना होता है। C A C O three calcium carbonate से ग्रेट बैरियर रीफ बना है। ये कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया में है। और ये क्या है? विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है। अमेरिका के वृक्ष रहित घास के मैदान कौन है? तो अमेरिका में वृक्ष रहित, जिसमें वृक्ष नहीं पाया जाता है, सिर्फ घास ही पाई जाती हैं, ऐसे मैदानों को क्या कहते हैं हम लोग? सवाना कहते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व मानचित्र के प्रथम निर्माता कौन है? यानी सबसे पहले मानचित्र किसने बनाया था? तो अनेक जी मेंडर, अनेक जी मेंडर ने विश्व का सबसे पहले मानचित्र बनाया था। सुमात्रा द्वीप जो कि इंडोनेशिया में है, सुमात्रा द्वीप कहाँ है? इंडोनेशिया में है। ये किस महासागर में है? तो ये हिंद महासागर में है। आप लोग अंडमान निकोबार के जब नीचे जाएंगे तो वहीं पर आपको जावा सुमात्रा मिलता है। और ये किस देश में है? तो ये इंडोनेशिया देश के अंतर्गत आते हैं। कौन से महासागर में है? हिंद महासागर। हमारा अगला प्रश्न है, जापान का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो जापान का सबसे बड़ा द्वीप जो है वो होन्शू है। आपसे ये भी पूछा जाता है कि जापान में कुल कितने द्वीप हैं? तो जापान में मुख्यतः चार द्वीप हैं, जिसमें सबसे बड़ा द्वीप होन्शू है। और ये किस महासागर में है? तो उत्तरी पश्चिमी प्रशांत महासागर में, उत्तरी पश्चिमी प्रशांत महासागर में होन्शू द्वीप आपका है। होन्शू द्वीप किस देश के अंतर्गत आता है? जापान के अंतर्गत। ये जापान का सबसे बड़ा द्वीप है। अगला प्रश्न है, संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल, ये तो सबको पता है सहारा मरुस्थल है। कहाँ पर है? अफ्रीका महाद्वीप में है, अफ्रीका के उत्तरी भाग में है, इसलिए इसे उत्तरी अफ्रीका के नाम से जाना जाता है। और कहाँ पर, नाम क्या है इसका? सहारा। एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल गोबी मरुस्थल है। ये किस देश में है? तो इसका कुछ भाग मंगोलिया में है, कुछ भाग चाइना में है। चाइना और मंगोलिया दोनों में हमारा गोबी मरुस्थल स्थित है। ये एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है। यूरेनियम उत्पादन में अग्रणी देश, यानी यूरेनियम के उत्पादन में नंबर वन पर कौन है? कजाकिस्तान है।
सेशल्स, मेडागास्कर और डोयो गार्सिया, सेशल्स, मेडागास्कर और डोयो गार्सिया, ये जो द्वीप हैं ये किस महासागर में है? तो ये हिंद महासागर में है, ठीक है। आप जब बम्बई से पश्चिम की तरफ जाएंगे तो आपको ये सारे देश सेशल्स, मेडागास्कर और डोयो गार्सिया द्वीप मिलेंगे। आपको अफ्रीका के पहले ये सारे मिल जाएंगे। ये कहाँ पर हैं? हिंद महासागर में स्थित हैं। हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप बोर्नियो है। हिंद महासागर का सबसे गहरा भाग कौन सा है? तो हिंद महासागर में सबसे गहरा भाग है सुंडा गर्त, ठीक है। और आपसे ये भी पूछा जाता है कि विश्व का सबसे गहरा भाग कौन सा है? तो विश्व का सबसे गहरा भाग प्रशांत महासागर में है, जिसको मेरियाना गर्त के नाम से जानते हैं। सारगैसो सागर कहाँ पर है? तो सारगैसो सागर इसका नाम इसलिए पड़ा है क्योंकि यहाँ पर सारगैसो एक घास होती है, समुद्री घास होती है जो बहुत अधिक मात्रा में पाई जाती है, इसलिए जहाँ ये पाया जाता है उसको सारगैसो सागर के नाम से जानते हैं। ये कहाँ पर है? उत्तरी अटलांटिक महासागर में है। तो उत्तरी अटलांटिक महासागर में क्या है? सारगैसो सागर स्थित है। कांगो नदी विषुवत रेखा कर दो बार काटती है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि विषुवत रेखा को दो बार कौन सी नदी काटती है? तो कांगो नदी काटती है। किस महाद्वीप में है? अफ्रीका महाद्वीप में है। अब अगला प्रश्न है मकर रेखा। मकर रेखा को कौन सी नदी दो बार काटती है? तो मकर रेखा को लिम्पोपो नदी काटती है। तो मकर रेखा को लिम्पोपो नदी दो बार काटती है। किस महाद्वीप में है? अफ्रीका महाद्वीप में है। अब अगला प्रश्न है, विषुवत रेखा हो गई, नीचे वाली मकर रेखा हो गई, ऊपर वाली कर्क रेखा। कर्क रेखा को कौन सी नदी दो बार काटती है? तो कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी अपने भारत की माही नदी है, ठीक है। तो कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा तीनों याद रखिएगा। विषुवत रेखा को कांगो नदी काटती है, मकर रेखा को लिम्पोपो और माही नदी काटती है कर्क रेखा को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एकमात्र महाद्वीप जिसमें कर्क रेखा, मकर रेखा, भूमध्य रेखा ये तीनों रेखाएं गुजरती हैं। तो कर्क रेखा, मकर रेखा, भूमध्य रेखा ये तीनों रेखाएं अफ्रीका महाद्वीप से गुजरती हैं। स्टेनली जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? तो ये कांगो नदी पर है। स्टेनली जलप्रपात कांगो नदी पर है। विक्टोरिया जलप्रपात कहाँ है? जाम्बेजी नदी। विक्टोरिया जलप्रपात जाम्बेजी नदी बुडापेस्ट से होकर बहती है। बुडापेस्ट एक शहर है, ठीक है। इसको आप ऐसे भी पढ़ सकते हैं कि बुडापेस्ट किस नदी के किनारे है? तो बुडापेस्ट डेन्यूब नदी के किनारे है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। वाशिंगटन से होकर बहती है। आप इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं कि वाशिंगटन किस नदी के किनारे बसा है? तो वाशिंगटन पोटोमैक नदी के किनारे बसा है। तो पोटोमैक नदी के किनारे कौन है? वाशिंगटन। डेन्यूब नदी के किनारे कौन है? बुडापेस्ट, ठीक है। विक्टोरिया जलप्रपात कहाँ है? जाम्बेजी नदी पर। स्टेनली जलप्रपात कहाँ है? कांगो नदी। हम लोग जो भूगोल के ये सारे प्रश्न पढ़ रहे हैं, ये सारे प्रश्न आपके किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं और जो भी आपका आगामी एक पेपर हो रहा है उसमें इन्हीं में से आपको सारे प्रश्न देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये बार बार आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्न हैं। तो एक बार आप ध्यान से इस वीडियो को देख लीजिए, सुन लीजिए। अगर आप भूल भी जाते हैं तो 10-15 दिन बाद दोबारा इस वीडियो को देख लीजिएगा, आपको सब कुछ तैयार हो जाएगा। पूरा भूगोल के जितने भी क्वेश्चन होंगे सब इसी वीडियो से ही आपको देखने को मिलेंगे। चलिए अगला प्रश्न हम लोग स्टार्ट करते हैं। काला पर्वत कहाँ पर है? तो काला पर्वत हमारा भूटान देश में है। ये वन लाइनर क्वेश्चन है, हम लोग जल्दी जल्दी इसको देखते हैं। विश्व में सर्वाधिक सबसे ज़्यादा अमीर देश कौन है? तो सबसे ज़्यादा अमीर देश कतर में है। ये आपका अरब प्रायद्वीप के अंतर्गत आता है। सबसे गरीब लोकतांत्रिक गणराज्य कौन सा है, यानी सबसे गरीब देश कौन सा है? तो सबसे गरीब देश है कांगो। सबसे छोटा गणतंत्र कौन सा है? तो ऐसा कौन सा देश है जो प्रजातंत्र प्रजातंत्र है जिसमें, गणतंत्र है जिसमें, और जिसका क्षेत्रफल सबसे कम है, तो वो है नौरू। ठीक है, कितना है? 21.3 किलोमीटर स्क्वायर, यानी 21.3 वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। तो बहुत ही कम है, इक्कीस लगभग इक्कीस किलोमीटर है। इक्कीस किलोमीटर तो हम लोगों का कुछ भी नहीं होता है। ये नौरू उसका नाम यहाँ याद रखिएगा। सबसे छोटा गणतंत्र कौन है? नौरू। सबसे गरीब देश कांगो, सबसे अमीर देश कतर। न्यूनतम साक्षरता वाला देश, सबसे कम साक्षरता यानी पढ़, पढ़े लिखे लोग सबसे कम कहाँ पर हैं? बुर्किना फासो में हैं। विश्व के सबसे ऊंचा ज्वालामुखी ओजोस डेल सलाडो है। सबसे ऊंचा ज्वालामुखी कहाँ पर है? तो उसका नाम है ओजोस डेल सलाडो। कहाँ पर है? दक्षिणी अमेरिका में। घड़ियाँ बनाने के लिए कौन सा देश प्रसिद्ध है? तो सबसे ज़्यादा घड़ियाँ यानी वॉच सबसे ज़्यादा कहाँ बनती है? आपके स्विट्जरलैंड में बनती है। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे चौड़ा जल डमरूमध्य कौन सा है? तो विश्व का सबसे चौड़ा जल डमरूबद्ध डेविस जल डमरूबद्ध है। ठीक है, तो डेविस जो जल डमरूमध्य है विश्व का सबसे चौड़ा जल डमरूमध्य है। चांदी का सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? तो चांदी सबसे ज़्यादा हमारा मैक्सिको देश में होती है। जस्ता सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? जस्ता अपने पड़ोसी देश चाइना में होता है। श्वेत महाद्वीप किसे कहते हैं? तो श्वेत महाद्वीप मतलब सफ़ेद महाद्वीप किसे कहते हैं? अंटार्कटिका को कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें हमेशा बर्फ जमी रहती है। ब्राज़ील के उष्ण आर्द्र वनों को क्या कहते हैं? तो यानी कि ब्राज़ील में जो वन पाए जाते हैं, कैसे वन पाए जाते हैं? उष्ण वन पाए जाते हैं। उनको क्या नाम दिया जाता है? तो उनको सेलवास नाम दिया जाता है। कागज़ उत्पादन में अग्रणी देश, सबसे ज़्यादा कागज़ कहाँ पर होता है? तो सबसे ज़्यादा कागज़ आपका अमेरिका में होता है। संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिणी पूर्वी तट, तो समुद्र जो अपना अमेरिका है, यूएसए है, उसके दक्षिणी पूर्वी तट पर मैक्सिको की खाड़ी है। ये भी याद रखिएगा कि उसके नीचे यानी दक्षिणी पूर्वी तट पर मैक्सिको की खाड़ी है। तो उसमें जो चक्रवात चलते हैं उन चक्रवातों का क्या नाम है? तो उन चक्रवातों का नाम हरिकेन और टार्नेडो है। हरिकेन टार्नेडो चक्रवात हैं। कहाँ चलते हैं? अमेरिका में चलते हैं। किस खाड़ी में चलते हैं? मैक्सिको की खाड़ी में चलते हैं। ये अमेरिका के किस तरफ है? दक्षिणी पूर्वी तट पर है। ठीक है, आगे आगे बढ़ते हैं। विश्व विख्यात सोने की खानें, तो सबसे ज़्यादा प्रमुख जो है सोने की खानें जो हैं वो हमारी ऑस्ट्रेलिया में हैं। इनका नाम क्या है? काल गुरली और कुलगार्डी। काल गुरली और कुलगार्डी ये सोने की खानें हैं। कहाँ पर हैं? ऑस्ट्रेलिया में हैं।
अगला है टॉपिक, तो दक्षिण का दक्षिण का ब्रिटेन यानी साउथ का ब्रिटेन किसे कहते हैं? तो उसे हम न्यूजीलैंड को कहते हैं। महाद्वीपों का महाद्वीप किसे कहा जाता है? महाद्वीपों का महाद्वीप हमारा एशिया महाद्वीप को कहा जाता है। प्रायद्वीपों का महाद्वीप किसे कहते हैं? तो प्रायद्वीपों का महाद्वीप यूरोप को कहते हैं। तो छोटे छोटे फैक्ट हैं, आपके एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, याद रखिएगा कि महाद्वीपों का महाद्वीप एशिया होता है, प्रायद्वीपों का महाद्वीप यूरोप होता है। प्रशांत महासागर का चौराहा किसे कहते हैं? तो हवाई द्वीप को कहते हैं। ये हवाई द्वीप किस देश में है? अमेरिका में है। मृतक घाटी कहाँ पर है? तो मृतक घाटी कैलिफोर्निया में है। कैलिफोर्निया कौन, ये जो राज्य है ये किस देश में है? तो ये अमेरिका में है। विश्व का सर्वाधिक व्यस्त एवं महत्वपूर्ण जलमार्ग कौन सा है? तो विश्व का सबसे ज़्यादा व्यस्त और महत्वपूर्ण जलमार्ग है उत्तरी अटलांटिक जलमार्ग। उत्तरी अटलांटिक जलमार्ग विश्व का सबसे ज़्यादा व्यस्त और महत्वपूर्ण जलमार्ग है। अगला हमारा प्रश्न है, यूरोप का गर्म कंबल किसे कहते हैं? यानी कि एक गल्फ स्ट्रीम जलधारा है, ये जलधारा गर्म जलधारा है जिसके कारण यूरोप में गर्मी पड़ती है, तो नहीं तो यूरोप में बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ती है, इसलिए गल्फ स्ट्रीम जलधारा को यूरोप का गर्म कंबल कहा जाता है। यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला है, यानी यूरोप में कौन सी पर्वत श्रृंखला है? तो आल्प्स पर्वत श्रृंखला है। संसार का सबसे आर्द्र महाद्वीप कौन सा है? आर्द्र मतलब सबसे ज़्यादा नमी किस महाद्वीप में है? तो दक्षिणी अमेरिका जो महाद्वीप है वो विश्व का सबसे ज़्यादा आर्द्र महाद्वीप है। सबसे ज़्यादा मछली पकड़ने वाला देश, तो सबसे ज़्यादा मछली भैया चाइना लोग, चाइना वाले खाते हैं। सिंचाई नहरों का बड़ा जाल कहाँ है, यानी सबसे ज़्यादा नहरें कहाँ पर हैं, किस देश में हैं? अपने पड़ोसी पाकिस्तान है। पूरब का मोती किसे कहते हैं? तो पूरब का मोती श्रीलंका को कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये कुछ शहरों के नाम हैं, कौन सा है? बुडापेस्ट है, बुखारेस्ट है, वियना है और बेलग्रेड है। ये बंदरगाह भी हैं और ये शहरों के नाम भी हैं। तो बुडापेस्ट, बुखारेस्ट, वियना, बेलग्रेड ये किस नदी के किनारे हैं? तो याद रखिएगा डेन्यूब नदी के किनारे हैं। आप लोग बुडापेस्ट अभी अभी पीछे हम लोग पढ़ चुके हैं। सर्वाधिक अंगूर और जैतून कहाँ होता है? तो सबसे ज़्यादा अंगूर और जैतून कहाँ पर होता है? ये हमारे इटली में होता है। ठीक है, इटली को आप सब लोग जानते हैं। ठीक है, ननिहाल है राहुल गांधी का। इटली की गंगा कहाँ कहा जाता है? तो इटली की गंगा हम लोग पो नदी को कहते हैं, पो नदी को इटली की गंगा कहते हैं। सबसे बड़ा मांस निर्यातक यानी सबसे ज़्यादा मांस का निर्यात कौन करता है? तो अर्जेंटीना देश करता है। वनों का देश, वनों का देश किससे कहा जाता है? तो कांगो को वनों का देश कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नॉर्मेडी स्थित है, नॉर्मेडी कहाँ है? तो नॉर्मेडी एक जगह है, ये कहाँ पर है? फ्रांस में है। एटलस पर्वत कहाँ है? एटलस पर्वत आपके अफ्रीका महाद्वीप में है। विश्व का सर्वाधिक नगरीकृत महाद्वीप कौन सा है? ऐसा कौन सा महाद्वीप है जिसमें सबसे ज़्यादा नगर है? तो वो अपना यूरोप महाद्वीप है। सन सिटी अवस्थित है, यानी सन सिटी कहाँ पर है? तो सन सिटी दक्षिणी अमेरिका, दक्षिणी अफ्रीका में है, यानी साउथ अफ्रीका जो क्रिकेट खेलता है वही है।
ए बी डिविलियर्स वाला देश साउथ अफ्रीका में ही सन सिटी स्थित है। अमेरिका का प्रमुख कार उद्योग केंद्र कौन है? तो अमेरिका में एक शहर है जिसको नाम है डेट्रॉयट। डेट्रॉयट क्यों फेमस है? क्योंकि यहाँ सबसे ज़्यादा कार बनाई जाती है। ठीक है, अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया के निकट उष्णकटिबंधीय चक्रवात क्या कहलाता है? तो ऑस्ट्रेलिया के पास जो गर्म चक्रवात आते हैं, जो जलधाराएं चलती हैं, उसको बिली बिली के नाम से जाना जाता है। तो बिली बिली चक्रवात कहाँ आता है? ऑस्ट्रेलिया में आता है। ये कैसा चक्रवात है? उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। तो ये आज हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न थे। ये हमारा चौथा पार्ट था। इस तरह हम लोग कुछ दिनों में, पाँच छः दिनों में पूरा Geography ख़त्म कर देंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो उसको कृपया लाइक कर दीजिएगा। अगर कोई गलती हुई हो तो उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।